नमस्कार दोस्तों, अमिताभ बच्चन का अग्निपथ पार्ट 4 में आज बात करेंगे अमिताभ की 1976 व 1977 में रिलीज हुई फिल्मों के बारे में। दोस्तों 1976 में रिलीज दो अनजाने, जिसे दयाल गुहा ने डायरेक्ट किया था तथा अमिताभ, रेखा, प्रेम चोपड़ा प्रमुख रोल में थे। दोस्तों ये कहानी अमित राय अमिताभ की है, जो रेलवे ट्रैक पर पड़ा मिलता है। उसको एक धनी दंपति गोद लेते हैं, परंतु 6 साल बाद जब उसकी याददाश्त वापस लौटती है तो आगे घटनाएं किस तरह मोड़ लेती है, यही सब कुछ इस फिल्म में दिखाया गया है। दोस्तों साथ ही इसमें मिथुन चक्रवर्ती का भी 2 मिनट का कैमियो है। दोस्तों फिल्म सेमी हिट रही। अगर आपने ये फिल्म नहीं देखी है तो एक बार तो देख ही सकते हैं। दोस्तों दो अनजाने के बाद इसी साल यश चोपड़ा द्वारा निर्देशित तथा खयाम द्वारा संगीतबद्ध म्यूजिकल रोमांटिक ड्रामा कभी कभी रिलीज हुई। दोस्तों इस फिल्म में अमिताभ और राखी एक दूसरे को चाहते हैं तथा शादी करना चाहते हैं, परंतु इनके माता पिता इस शादी के खिलाफ है। अतः दोनों अपनी माता पिता की मर्जी के अनुसार शादी कर लेते हैं, परंतु कई वर्षों बाद जब ये पुनः मिलते हैं तो कहानी में क्या क्या ट्विस्ट आते हैं वो इस फिल्म को देखने लायक बनाती है। दोस्तों फिल्म में अमिताभ के अलावा शशि कपूर, ऋषि कपूर, वहीदा रहमान और नीतू सिंह भी प्रमुख भूमिकाओं में तथा सभी का अभिनय टॉप क्लास है तथा फिल्म के गाने बहुत मधुर है। फिल्म सुपरहिट रही। अगर आपने ये फिल्म अब तक नहीं देखी है तो जरूर देखें। दोस्तों इसके बाद प्रकाश मेहरा द्वारा निर्देशित विनोद खन्ना, सायरा बानो के साथ कॉमेडी, एक्शन, ड्रामे व रोमांच से भरपूर फिल्म हेरा फेरी रिलीज हुई। इसमें अमिताभ व विनोद खन्ना दो दोस्त हैं जो लोगों को ठगकर बेवकूफ़ बनाकर पैसे कमाते हैं, परंतु फिल्म का टर्निंग पॉइंट तब आता है जब अमिताभ को लगता है कि उसके पिता का कातिल विनोद खन्ना का पिता है। बस यहाँ से फिल्म और मज़ेदार बन जाती है। फिल्म सुपरहिट रही। आप भी इस फिल्म का लुत्फ उठा सकते हैं। दोस्तों आपको इसमें अमिताभ की शानदार कॉमेडी व अभिनय देखने को मिलेगा। वहीं दोस्तों इसी साल रिलीज एक और फिल्म अदालत, जिसमें अमिताभ ने बाप बेटे का डबल रोल किया था तथा इसमें अमिताभ के साथ वहीदा रहमान, नीतू सिंह थी। दोस्तों इस फिल्म में धर्मा बने अमिताभ गांव से पैसे कमाने मुंबई आते हैं, परंतु उन्हें एक झूठे अपराध के केस में फंसा दिया जाता है और कहानी आगे बढ़ती है। दोस्तों फिल्म अच्छी थी परंतु सेमी हिट रही। दोस्तों अब बात करते हैं 1977 में रिलीज फिल्मों की। तो दोस्तों 1977 में मनमोहन देसाई की फिल्म अमर अकबर एंथनी तीन भाइयों की कहानी है जिन्हें बचपन में अलग अलग कर दिया जाता है तथा वे अलग अलग धर्मों में पलकर बड़े होते हैं तथा कई वर्षों बाद जब उनका मिलन होता है तो किस तरह वे उनको अलग करने वाले बदमाशों से बदला लेते हैं, इस कहानी को बहुत ही मजेदार तरीके से बताया गया है। दोस्तों फिल्म के गाने जबरदस्त है। अमिताभ की कॉमेडी विशेष रूप से जब वो पिट करके घर आता है और आईने के सामने खड़े होकर अपने चेहरे पर बैंडेज लगाता है तो वो दृश्य बिल्कुल अविस्मरणीय तथा यादगार बन पड़ा है। दोस्तों विनोद खन्ना अमर के रोल में तथा अकबर के रोल में ऋषि कपूर गजब लगते हैं और फिल्म ब्लॉकबस्टर रही। दोस्तों इसके बाद रिलीज ईमान धर्म, जिसमें शशि कपूर, संजीव कुमार तथा रेखा थे। दोस्तों इस फिल्म में अमिताभ और शशि कपूर झूठी गवाही देकर के संजीव कुमार को कत्ल के केस से बचाने के चक्कर में खुद फंस जाते हैं और स्टोरी कई मोड़ लेते हुए अंजाम तक पहुंचती है।
दोस्तों लेकिन ये फिल्म दर्शकों को ज़्यादा पसंद नहीं आई तथा फिल्म फ्लॉप रही। लेकिन दोस्तों इसी साल रिलीज फिल्म खून पसीना, जिसमें अमिताभ शिवा उर्फ टाइगर के रोल में थे, वहीं विनोद खन्ना शेरा के रोल में, दोनों की भिड़ंत देखने लायक है। फिल्म में अमिताभ की असली टाइगर से भी फाइट है तथा फिल्म में अमिताभ की शानदार कॉमेडी वो एक्शन है। दोस्तों ये फिल्म हिट रही। ये फिल्म आप एक बार जरूर देख सकते हैं। दोस्तों 1977 में ही रिलीज क्लासिकल फिल्म आलाप, जिसे ऋषिकेश मुखर्जी ने निर्देशित किया था तथा रेखा संजीव कुमार असरानी सह कलाकार थे। फिल्म में अमिताभ के पिता उसे वकील बनाना चाहते हैं, परंतु वे संगीतकार बनना चाहते हैं, अतः पिता का घर छोड़ देते हैं और फिल्म की कहानी आगे बढ़ती है, परंतु दर्शकों को फिल्म पसंद नहीं आई तथा फ्लॉप रही। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में amitabh bachchan की 1978 की फिल्मों के बारे में बात करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो कमेंट अवश्य करें तथा इनमें से आपकी कौन सी फेवरेट फिल्म है जरूर बताएं। साथ ही दोस्तों अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले। धन्यवाद।